मित्रों नमस्कार, शुभ संध्या, जय हिंद। Inspired academy से मैं देवनारायण द्विवेदी आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। तो मित्रों, वर्णमाला के प्रश्नों की श्रृंखला चल रही थी। श्रृंखला के क्रम में आगे चलते हुए हम अगला प्रश्न जो है उस पर चर्चा करेंगे आगे। तो प्रश्न है आपका, कमल कितने अक्षरों वाला शब्द है? यानी कमल जो शब्द है उसमें कितने अक्षर हैं? तो कमल में मित्रों तीन अक्षर हैं। आपके कौन कौन से हैं? का, म और ला, ये तीन आपके अक्षर हैं। अगला प्रश्न आपका है, इया कैसा व्यंजन है? यानी जो इया आपका आता है, च छ ज झ, इया, ये किस प्रकार का व्यंजन है? तो जितने भी पंचमाक्षर हैं उनका उच्चारण नासिका के द्वारा होता है, इसलिए यह नासिक्य वर्ण है। प्रश्न प्रश्नों की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए अगला प्रश्न है, ढ किस वर्ग का व्यंजन है? मित्रों, हमने आपको वर्ग बताए थे, पांच वर्ग स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत स्पर्श व्यंजनों को पांच वर्गों में बांटा गया है। वर्ग हैं आपके कवर्ग, तवर्ग, चवर्ग, टवर्ग और पवर्ग। तो आपका जो ढा है वो टवर्ग के अंतर्गत आता है, क्योंकि जैसे टवर्ग में ट, ठ, ड, ढ और ण ये पांच अक्षर आते हैं। अगला प्रश्न है, ज किस वर्ग का व्यंजन है? कवर्ग का व्यंजन है, चवर्ग का व्यंजन है, टवर्ग का व्यंजन है? तो आपका ज चवर्ग का व्यंजन है। चवर्ग के अंतर्गत च, छ, ज, झ और य, ये आपके पांच वर्ण आते हैं। अगला प्रश्न है, ऊष्म व्यंजन है। इसमें आपके विकल्प दिए गए हैं ण, ब, मूर्धन्य श और रा। तो ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आपके चार व्यंजन आते हैं, वो कौन कौन से हैं? स, श, ह, दंती श, मूर्धन्य श, तालव्य श, ये आपके और हा, ये ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें मूर्धन्य श आपका ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आएगा। अगला प्रश्न है, संयुक्त व्यंजन है। आपके जो है विकल्प दिए गए हैं त्र, ण, ढ और मूर्धन्य श। तो आपका जो संयुक्त व्यंजन है वो त्रा होगा। त्रा दो वर्णों से मिलकर बना है, ता प्लस र, यानी ता में भी हलंत रहेगा और रा में भी हलंत रहेगा। ता और र दो वर्णों से मिलकर के त्रा का निर्माण हुआ है, तो आपका उत्तर त्रा होगा। अगला प्रश्न है, मूर्धा से उच्चरित होता है, यानी जो आपका वर्ण दिए गए हैं विकल्प में, तो किसका उच्चारण मूर्धा से किया जाता है? तो मूर्धा से उच्चारण किए जाने वाले जो आपका वर्ग है वो टवर्ग है। टवर्ग के अंतर्गत ट, ठ, ड, ढ, ण ये आते हैं आपके, तो ठ आपका आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भा किस वर्ग का व्यंजन है? कवर का है, चवर का है, टवर का है, तवर का है कि पवर का है? जो पांचों वर्ग हैं उसमें से भा किस पर वर्ग का व्यंजन है? तो जो भा होगा आपका पवर्ग का व्यंजन जो है वर्ण है। अगला प्रश्न है, दीन में मात्रा है, कौन सी मात्रा है? ह्रस्व ई की, दीर्घ ई की, ओ की, की आओ की। तो दीन में आपके साफ साफ दिखाई दे रहा है कि दीर्घ ई की मात्रा लगी हुई है। अगला प्रश्न है, कंठ से उच्चरित होता है, यानी इसमें से जो विकल्प दिए गए हैं इसमें कौन सा वर्ण कंठ से उच्चरित होता है? तो चा है, घ है, ढ है और बा, ये आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें से आपका घ जो है कंठ से उच्चरित होता है, क्योंकि कवर्ग जो है इनका उच्चारण कंठ से किया जाता है। अगला प्रश्न है, दीर्घा कितने अक्षरों वाला शब्द है, यानी दीर्घा में कितने अक्षर हैं? तो दीर्घ आ में एक है, दो है, तीन है कि चार है? तो दीर्घ आ में दो, तो दीर्घ आपको दिखाई दे रहा है, तो कितने अक्षरों वाला शब्द है? तो अक्षर के माध्यम से दीर्घ आ एक होगा, क्योंकि वर्ण और अक्षर में हमने आपको अंतर बताया था। अगला प्रश्न है, ग किस वर्ग का व्यंजन है? यानी ग कवर का है, चवर का है, तवर का है, पवर का है कि टवर का है? तो आपका जो ग है वह कवर्ग के अंतर्गत आता है, तो आपका उत्तर क्या हो गया? कवर्ग। अगला प्रश्न है, चा का उच्चारण स्थान है, यानी चा का उच्चारण स्थान क्या है? तालु है, कंठ है, मूर्धा है कि दांत है? तो आपका चवर्ग का जो उच्चारण स्थान है वो क्या है? तालु है। हमने आपको सूत्र बताया था इचु यशानाम तालु, ये संस्कृत में सूत्र है, तो आपका उत्तर होगा तालु।
अगला प्रश्न है, अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? जो दिए गए हैं ड़, ढ, मूर्धन्य श और ल, इनमें से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? तो अंतस्थ व्यंजन हमने पढ़ाते समय आपको बताया था, या, रा और ला, व, ये आपके चार वर्ण जो है अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं और इन्हें हम अर्धस्वर भी व्यंजन कहते हैं, अर्धस्वर व्यंजन के नाम से भी जाने जाते हैं। तो आपका उत्तर ला होगा। अगला प्रश्न है, कवर्ग का व्यंजन है, यानी कवर्ग के व्यंजन इसमें से कवर्ग का कौन सा व्यंजन है? गा है, जा है, ता है कि बा है? तो आपका कवर्ग का व्यंजन जो है गा होगा, क्योंकि जैसे कवर्ग के अंतर्गत क, ख, ग और घ और अंगा ये पांच वर्ण आते हैं, तो आपका उत्तर गा होगा। तीमारदारी कितने अक्षरों वाला शब्द है? यानी तीमारदारी जो शब्द है इसमें कितने अक्षर हैं? तो तीमारदारी में आपको अक्षर दिखाई दे रहा होगा ती, म, र, द और री, यानी रा पर दीर्घ की मात्रा लगी हुई है, तो कितने हुए आपके? सीधे चार हैं। ता है, म है, रा है, दा है और पुनः रा है, तो इस तरह से चार वर्ण अक्षर हुए आपके। अगला प्रश्न है, ओष्ठ से उच्चरित होता है, यानी जो वर्ण दिए गए हैं इनमें कौन किसका उच्चारण है जो है ओष्ठ से किया जाता है। तो आपका घा दिया गया, प दिया गया, त दिया गया, अ दिया गया, तो आप पवर्ग का उच्चारण, पवर्ग के जो वर्ण हैं उनका उच्चारण स्थान होगा, तो ये पवर्ग के अंतर्गत आता है, इसलिए आपका आंसर पा होगा। अगला प्रश्न है, था किस वर्ग का व्यंजन है? यानी था वर्ण जो है वो किस वर्ग के अंतर्गत आता है? तो आप, आपको मैंने पांच वर्ग बताया था, कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग और पवर्ग। तो आपका जो ये आपके किसके अंतर्गत आएगा? तवर्ग के अंतर्गत आएगा। आपका आंसर होगा तवर्ग। मित्रों, हमारा देखे वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने मित्रों में अधिक से अधिक शेयर करें और कमेंट करें जो भी आपको समस्या हो उसके लिए। धन्यवाद। जय हिंद।